Cross cultural psychology, human self and psyche in religious tradition. हम बात कर रहे थे कि दुनिया जो है वो कहाँ से आई, इंसानियत का आगाज़ कैसे हुआ, हमारे लेवल ऑफ रियलिटी क्या क्या हैं और इंसानी वजूद के क्या क्या दर्जे या लेवल्स हैं। तो उसके बाद हमने बात की कि खुदा का तसव्वुर क्या है मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में, मुख्तलिफ़ कल्चर्स। इससे हम खुद खुद इस पे आए हैं कि इंसान की जो अपना वजूद है उसके अंदर क्या क्या कुछ होता है। तो उसके लिए हम, मैं दोबारा उस डायग्राम की तरफ भी लेके जाऊंगी, लेकिन पहले हम कुछ बात समझ लें। इंसान जो है वो एक ट्री पार्टाइट बीइंग है, यानी तीन हिस्सों पे उसका तीन कंपोनेंट समझ लें। और ये हिस्से इस तरह नहीं है कि आप इनके बीच में दीवार कर सकते हैं, ये जो इनकी साख्त के अलावा जो इनके फंक्शन है, जो कुछ ये कर रहे होते हैं और जिस तरह से ये एक दूसरे के अंदर हलूल किए हुए हैं, लेकिन ये मुख्तलिफ चीज़ें अंजाम दे रहे हैं और मिलजुल के दे रहे हैं। तो ये जो तीन चीज़ें हैं, ये बॉडी है, माइंड और सोल को एक ही जगह इस्तेमाल करेंगे क्योंकि सोल जो है वो माइंड के साथ जुड़ी होती है। उसके बाद है स्पिरिट यानी रूह। उर्दू में इसके लिए जिस्म, नफ्स, ज़हन, यानी नफ्स और ज़हन को एक लेवल पे रखा जाता है इस्लामिक फ़िलासफ़ी में, और स्पिरिट यानी रूह के अल्फाज हैं। बॉडी की नेचर क्या है, इसमें मैं कोई तस्वीर ना भी डालूँ, मैं बहुत तस्वीरें डालती हूँ अपनी अक्सर प्रेजेंटेशंस में सिर्फ बात को वाज़े करने के लिए, लेकिन ये जो मौजू हैं इनकी कुछ सोबराइटी और इनकी संजीदगी अल्फाज पे आपकी तवज्जो मांगती है, इसलिए मैंने तस्वीरों से परहेज़ किया। जिस्म की नौइयत है नंबर वन, ये फ़िज़िकल है, फ़िज़ीक का मतलब ही जिस्म होता है, यानी इसका एक ठोस वजूद है। फिर ये नज़र आता है जिस्म, ये विजिबल है। तीसरा ये पेरिशेबल है, ये मॉर्टल है, ख़त्म हो सकता है और ये डिके करता है। उसके अलावा अगर आप मेडिकल साइंस और एनाटॉमी उठाएंगे तो आपको नेचर ऑफ बॉडी की लंबी तफसील मिलेगी, लेकिन जो बुनियादी चीज़ें हैं वो ये हैं। अच्छा, अब बॉडी इटसेल्फ, उसके अंदर जो खून दौड़ रहा है, जो सांस आ जा रहा है, उसमें से जो चीज़ें दाखिल हो रही हैं यानी हवा, और जो चीज़ें निकल रही हैं यानी फालतू मवाद, उसके अंदर जो पेन है, उसमें जो तकलीफ़ है, उसके अंदर जो डिके है, उसमें जो बीमारी है, उसमें जो रोज़ का चलना फिरना है, उसके जो ख़त्म होना है, उसका जो एजिंग होनी है, ये सब जिस्म के फंक्शंस हैं। ठीक, तो हम जब भी किसी चीज़ को एजिंग, बुढ़ापा कहते हैं, हम अपने जिस्म की बात कर रहे होते हैं। इसमें क्रॉस कल्चरल कोई इख्तलाफ नहीं है कि तीन चीज़ें हैं, लेकिन स्पिरिट की बात साइकोलॉजी अपनी ज़बान में नहीं करती, लेकिन ये ज़रूर कहते हैं कि कोई चीज़ है जो नज़र नहीं आती। और इसके ऊपर कई किताबें बड़ी दिलचस्प लिखी गई हैं। मसलन फैंटम्स इन द ब्रेन, रामाचंद्रन एक डॉक्टर हैं, न्यूरो साइंटिस्ट अमेरिका के, उन्होंने लिखी है और भी कई लोगों ने ये बात की है कि ये जो मशीन है दिमाग के अंदर, ये क्या है, ये कौन है जो इसको चला रहा है, ये मेरा बदन, ये मेरी रूह, ये मेरा नफ्स, ये कौन है जो इस सब चीज़ को चला रहा है। तो इसके ऊपर उन्होंने भी और बहुत लोगों ने बात की है कि इसके अंदर जो है वो कॉन्शसनेस है या ये ख़ुद ब खुद सांस का आना जाना बस ये एक मशीनी अमल है। अगर ऐसा है तो फिर जब ये बॉडी के फंक्शंस ख़त्म होते हैं तो क्या चीज़ निकल जाती है। तो this is like a question that has not been decided by psychology itself, but the unseen element इंसान के अंदर जो है वो बॉडी के अलावा है। अब नेचर ऑफ सोल या माइंड क्या है? एक सोल है और एक जो है वो स्पिरिट है। सोल है और स्पिरिट है, रूह और नफ्स है। इसको पुरानी योगिक ट्रेडिशन में या योगा की साइंस में या हिंदुइज्म में आत्मा और माया कहा जाता था। आत्मा वो है जो हमारी रूह है और माया वो है जो कि जिस्म और उसके हवास से ज़ाहिरी हैं। और कुरान की आयत है and they ask you about the रूह, तो आगे क्या कहा जा रहा है, तो उनसे कह दो ये अम्र रब्बी है, इसके बारे में लॉर्ड के अलावा यानी खुदा के अलावा किसी को नॉलेज नहीं है। तो रूह जो है वो एक पर्सन की इमॉर्टल असेंशियल सेल्फ है, नौमा भी इसको कहते हैं, स्पिरिट और सोल। रूह ये वो इमॉर्टल सेल्फ है। इमॉर्टल का मतलब ये कि ये ख़त्म नहीं होती, जबकि जिस्म जो है वो फिज़िकल है, मॉर्टल है, नज़र आता है, रूह नज़र नहीं आती, उसे आप छू नहीं सकते और वो कभी ख़त्म नहीं होती। टीटस बर्कहार्ट, जिनका इस्लामिक नाम शेख अब्दुल्ला है, एक स्विस स्कॉलर थे, उन्होंने अपनी किताब अल्केमी ऑफ माइंड में कहीं लिखा है कि जब मकान में से मकीन चला जाता है तो वो खाली रह जाता है, जब जिस्म में से रूह चली जाती है तो जिस्म खाली हो जाता है, एनिमेट नहीं रहता, यानी ज़िंदा नहीं रहता, और उसकी तमाम हरकत व सकनात, उसकी हरकत ख़त्म हो जाती है और उसके तमाम अज़ा आहिस्ता आहिस्ता स्लो डाउन होकर ख़त्म होने लगते हैं और फिर वो डीके करता है, यानी वो ज़ाया होने लग जाता है, वो ख़राब होने लग जाता है। तो ये रूह क्या है जो निकलती है और रूह और जिस्म के बीच में क्या है, ये बात सबसे दिलचस्प है जानने के लिए। जिस तरह कायनात की जो लामहदूद, जिसे इन्फिनाइट कहते हैं, यानी लामहदूद, जैसे खुदा लामहदूद हैं, और जो हमें नज़र आती है, यानी ज़मीन। टेरेस्ट्रियल का मतलब होता है ज़मीनी, इंटरमीडिएट का होता है आसमानी। ज़मीन असल हकीकत और ज़मीन जो है उसके बीच में आसमान ही है ना, आसमान तो हद नहीं है, उसके बियॉन्ड है असल रियलिटी। तो वो जो इनफाइनाइट है, जो जिसकी कोई हद नहीं है, बेहद हिसाब बेकरां, तो खुदा का वजूद भी और हकीकत का वजूद भी एक इनफाइनाइट रियलिटी है। उसके बाद है सेलेस्टियल यानी आसमानी जो हमें नज़र आती है, और उसके बाद है दरमियानी जो कि हमारे और आसमान के बीच में, और फिर ज़मीन है। अच्छा, अब अगर ये एक शीशा है, शीशे में आप कोई चीज़ रखेंगे तो उसका जो इधर की चीज़ है, एक दरख्त है ना, उसका अक्स पानी में पड़ता है तो उल्टा पड़ता है ना। शीशे के ऊपर कोई भी चीज़ रखें उसका जो अक्स पड़ेगा तो ये जो चीज़ है ये यहाँ आएगी और जो जड़ है वो यहाँ आएगी पानी के। किसी भी दरख्त और उसके साथ पानी में अक्स देख लें, बात आपको समझ आ जाएगी। अब वो उल्टा अक्स है। जो चीज़ सबसे ऊपर है कायनात में, हमारी ज़ात में, वो सबसे अंदर है। तो इनफाइनाइट क्या है? स्पिरिट। लामहदूद क्या है? रूह। उसके बाद है सोल और माइंड। कुछ चीज़ें जो रूह की जहन से जुड़ने के लिए ज़रूरी हैं, आला पाए के ख़यालात, इंटेलेक्ट, विल पावर, ये जो हमारा इरादा होता है, तो ये जो हैं ये आपस में देखें, ये बड़ा मुश्किल कॉन्सेप्ट है। हम एक जिस्मानी चीज़ को एक गैर ना नज़र आने वाली कुव्वत चला रही है, ठीक। तो इसके जो दर्जे हैं उनको यूँ समझ लें कि इंसान के जज्बात, उसकी ख्वाहिशात, उससे आगे उसका इरादा और उसके बाद उसकी रूह। तो जो ज़मीन सबसे नीचे है तो यहाँ ज़मीन यानी जिस्म सबसे बाहर है, और इनफाइनाइट लामहदूद सबसे ऊपर है। तो इंसान की रूह में जब वो एक आईने की तरह आप समझ लें रियलिटी जो है वो मुनक्किस हुई है, खुदा की बनाई हुई रियलिटी इंसान के वजूद में मुनक्किस होती है या उसका अक्स बनती है, तो फिर हमारी स्पिरिट जो है यानी हमारी रूह जो है वो हमारा सबसे अंदर का सबसे गहरा हिस्सा होती है। तो ये था हमारा Human Self में Psyche, बॉडी, नेचर और इससे क्या मुराद है। तो माइंड और उसकी जो फैकल्टीज़ हैं यानी ज़हन की क्या क्या चीज़ें होती हैं जिनका ज़हन से ताल्लुक़ है, वो हम सब साइकोलॉजी में आउटर सेंसेस जो है वो पढ़ते हैं, पढ़ चुके हैं। एक ट्रेडिशन, कई ट्रेडिशंस में, कई कल्चर्स में एक चीज़ है जिसे फाइव इनर सेंसेस कहते हैं, जिसको वहम भी है, जिसमें ख़याल भी है, जिसमें तख़य्युल भी है। ये इनका ताल्लुक़ जो है वो एक अंदर की पांच सेंसेस से होता है और इमाम गज़ाली ने इस पर बहुत तफसील से लिखा है, ठीक।
जबकि मॉडर्न साइकोलॉजी ने ये वहम और तख़य्युल और ख़याल इसके बारे में इनर सेंसेस की इतनी ज़्यादा बात नहीं की हुई। बाउंड्रीज़ जो है वो ना नज़र आने वाली और नज़र आने वाली के बीच में कैसे बनती हैं, यही कमाल है इंसानी वजूद का और यही कमाल है हकीकत का। जो बातें मैंने पिछले दो तीन मॉड्यूल में की हैं उसकी रेफरेंस के लिए यहाँ मैंने आपको दो किताबों के हवाले दिए जो कि आपकी कोर्स आउटलाइन में भी मिलेंगे।